बिस्मिल्ला रह्मानि रही कि मारा जो अग्ला टॉपिक है वो बेसिगल ही कि एक डिफरंस हाता होता है कि इसके दरमियान कि जो क्रोमटीन मेटीरियल है इसके आगे किसमे है उच्रॉमटीन और हेट्रो chromatin अबी chromatin material the highly dispersed state of dna material is called chromatin okay suppose that आक्क्रे पास मेटा ही है cell अब cell के अंदर कुछ रीजन ऐसा होता है टाइटी बांडिड होता है यह इसता है डार्क डार्क स्पॉट्स मिलेंगे आपको आपके यह पूरा निकली आसा है यह यह जो डार्क स्पॉट्स है यह बेटाजी हेट्रो क्रोमाटीन है और यह जो लाइट रीजन है यह यू क्रोमाटीन इसका मतलब यह जो क्रोमाटीन मैटीरियल है यह दो तरह का होता है एकिस में क्या आजाएगा यू क्रोमाटीन और एकिस में आजाएगा हेट्रो क्रोमाटीन ठीक है यू मीन ठूट हेट्रो मीन डिफरेंट किस से डिफरेंट यू से डिफरेंट अब इनके कुछ फीचर्स हैं क्या फीचर्स यह पहली बात यह लूजली बाउंडीड होते है जबके यह टाइटली माइंडीड होते है ठीक है लेस कंडेंस मोर कंडेंस जब आप इसको कलर करोगे यू क्रोमाटीन को यानिके आपने ओवराल नुकलियस को एक स्टेंड किया कलर कर दिये जब आप इससे कलर करोगे तो यू क्रोमाटीन जो सा होगा वो लाइट कलर स्टेंड होगा लाइट कलर और यह डाफ कलर अच्छा दूसरी बात इसमें सबसे ज़्यादा किस नाइट्रोजनस बेस का सीक्वेंस मिलेगा आपको गोवानी स्टाइटोसिंगा यहाँ पर जीसी बेस सीक्वेंस सबसे ज़्यादा होगा क्योंकर लूजली यह है यह एक्टिव पोर्शन होता है यह क्या है यहाँ पर ए और टी का बेस सीक्वेंस सबसे ज़्यादा मिलेगा आपको और यह नोनसेंस एरिया होता है आप हमेशा यह कहते हो कि कुछ जो जीन्स स्विच ओन होते हैं जो बेसिकली जीन्स स्विच ओन होते हैं वो कुछ से होते हैं यह बाले यू बाले ठीक है जिनके जीन्स स्विच ओफ होते हैं वो कुछ से बाले होते हैं हेट्रोप्रोमेटिक होते हैं ठीक है आपके पास यह सेल है अब ऐसे करें इसके निक्लियस के अंदर जो मैटीरियल है उस मैटीरियल को बढ़ा कर लें अब आपने इसको कलर किया है किया किया है झाल झाल यह जो colored portion है हाला के आपने सारे को color किया था और एक ही color किये थे आपने दो color नहीं किये लेकिन फिर double color के हुआ रहा है वो double color इसी वज़ा से आ रहा है क्योंकि एक थोड़ा से रंग ज्यादा पकड़ गया है एक रंग कम होकड़ा है जो कम रंग पकड़ेगा वो बेटा जी यू जो बेटा जी ज्यादा पकड़ेगा वो hetero और बड़ी मज़ेगी बात है कि जब इन्होंने आगे interface क्योंकि ये सारी चीज़े interface में appear होती है interface के बाद जो उसके portion होते है G1 phase के बाद S phase आना होता है उसके अंदर इसके बल भी नहीं खुलते किसके ये जो hetero chromatin है ये region hetero chromatin है और ये वाला region जो color है sorry less color है light color है ये u chromatin ठीक है ये tightly bounded होता है इसके बल भी नहीं खुलते ये copy भी नहीं होता लेकिन ये वाला loosely होता है ये copy भी हो जाते यहां तक बाद समय लेकिए तो ये दो एक difference था difference किसके दर्मियान था u chromatin के दर्मियान और hetero chromatin के दर्मियान ठीक हो गए पस ये आपने कर लेकिए